हेलो फ्रेंड्स, सूजी और बेसन का halwa बनाने के लिए हम एक पैन में आधा कप घी लेंगे, उसमें आधा कप सूजी और आधा ही कप बेसन ऐड करेंगे। अब हम बेसन और सूजी को मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे जब तक कि वो ब्राउन ना हो जाए। आप फ्लेम को तेज़ मत कीजिए, अदरवाइज़ आपका halwa जल जाएगा। देखिए, अब हमारा halwa ब्राउन हो रहा है। अब हम इसमें एक गिलास गर्म पानी ऐड करेंगे। आप पानी धीरे-धीरे ऐड कीजिए, जितना रिक्वायर्ड हो उतना ही ऐड कीजिए। अब आपको इसे पाँच से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पर कुक करना है। हमारा halwa अच्छे से कुक हो गया है। अब हम इसमें वन Cup Sugar ऐड करेंगे। आपको इसको मीडियम फ्लेम पर कुक करना है जब तक कि साइड से घी ना छोड़ दे। देखिए, हलवे ने घी छोड़ दिया है। अब ये बिल्कुल रेडी है। आप गैस का फ्लेम ऑफ कर सकते हैं। Thank you for watching my video and please do subscribe. Thank you.